आज का video ITI first year electrician trade के छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में हमने आईटीआई फ़र्स्ट ईयर का दूसरा मॉडल पेपर बनाया है एवं सॉल्व किया है। और अगर आपने मॉडल पेपर एक नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, लिंक पर जाकर आप मॉडल पेपर एक देख सकते हैं। देर ना करते हुए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दिए गए सुरक्षा चिन्ह का नाम क्या है? चेतावनी चिन्ह, आवश्यक चिन्ह, निषेधात्मक चिन्ह, सूचनात्मक चिन्ह। ये जो चिन्ह हमारा दिखाया गया है विद्यार्थियों, ये हमारा आवश्यक चिन्ह है, इसलिए ऑप्शन दो हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दो, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, तेलीय सतह की सफाई हेतु क्या प्रयुक्त करना चाहिए? यदि किसी सतह पर तेल गिर जाता है तो उसकी सफाई के लिए हमको क्या प्रयुक्त करना चाहिए? ऑप्शंस, लकड़ी का बुरादा, पानी, रुई, रेत। इसका सही आंसर होता है दोस्तों, तेलीय सतह की सफाई हेतु लकड़ी का बुरादा प्रयोग करना चाहिए, इसलिए ऑप्शन एक हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न तीन, आईटीआई एग्जाम में बहुत बार आता है दोस्तों, दिए गए सुरक्षा चिन्ह का नाम क्या है? चेतावनी चिन्ह, आवश्यक चिन्ह, निषेधात्मक चिन्ह, सूचनात्मक चिन्ह। ये जो सुरक्षा चिन्ह हमारा दिखाया गया है ये हमारा सूचनात्मक चिन्ह होता है, इसलिए ऑप्शन चार हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, प्रश्न चार, चित्र में प्रदर्शित औजार को पहचानिए। यह प्रश्न हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के साथ फिटर, वेल्डर, मैकेनिक सभी ट्रेडों में आता है। चित्र में प्रदर्शित औजार को पहचानिए। Ball pin hammer, cross pin hammer, straight pin hammer या बैंड पिन हैमर। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों, ये जो चित्र में दर्शाया गया है ये हमारा बाल पिन हैमर है, इसलिए ऑप्शन एक हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न पाँच, सेंटर पंच का पॉइंट कोण होता है? तीस डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री या एक सौ बीस डिग्री। तो इसका सही आंसर है दोस्तों, सेंटर पंच का पॉइंट कोण नाइन्टी डिग्री होता है, इसलिए ऑप्शन तीन हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न छः, कीप बनाने के लिए कौन सी स्टैक प्रयोग की जाती है? ऑप्शंस, फनल स्टैक, वर्गाकार स्टैक, गोल तलीय स्टैक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है दोस्तों, कीप बनाने के लिए फनल स्टैक का उपयोग किया जाता है, इसलिए ऑप्शन एक हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न सात, न्यूनतम एक इलेक्ट्रॉन किस पदार्थ में होता है? Options, chlorine, hydrogen, helium, oxygen. इसका सही आंसर है दोस्तों हाइड्रोजन। हाइड्रोजन एक ऐसा परमाणु होता है जिसमें न्यूनतम एक इलेक्ट्रॉन होता है, इसलिए ऑप्शन दो हमारा सही हो जाएगा। सर्वोत्तम सुचालक पदार्थ है। ऑप्शंस, चीनी मिट्टी, रेजिन, ग्रेफाइट या इनमें से कोई नहीं। सर्वोत्तम सुचालक, जो सर्वोत्तम सुचालक पदार्थ है हमारा ग्रेफाइट होता है, इसलिए ऑप्शन तीन हमारा सही हो जाएगा।
इनमें से कौन सा लचीला अचालक नहीं है? प्रश्न कह रहा है जो हमारे ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से कौन सा हमारा लचीला अचालक नहीं है। फाइबर, फाइबर हमारा ठोस अचालक होता है, इसलिए ऑप्शन एक हमारा सही हो जाएगा। और जबकि कागज, रेजिन तथा कॉटन हमारे लचीले अचालक होते हैं। प्रश्न दस, किसी जोड़ की खाली स्थान बढ़ाने के लिए सोल्डरिंग की जाती है। ऑप्शंस खिंचाव, तन्यता, चालकता या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों किसी जोड़ की चालकता बढ़ाने के लिए सोल्डरिंग की जाती है, इसलिए ऑप्शन तीन हमारा सही होगा। प्रश्न ग्यारह, चालक का साइज नापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? Options bevel gauge, vernier gauge, standard wire gauge या इनमें से कोई नहीं। चालक का साइज नापने के लिए स्टैंडर्ड वायर गेज का उपयोग किया जाता है, इसलिए ऑप्शन तीन हमारा सही होगा। प्रश्न बारह, निम्न में से किस परिपथ में विद्युत धारा एक समान रहती है? ऑप्शंस खुला परिपथ, लघु परिपथ, समांतर परिपथ, श्रेणी परिपथ। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों श्रेणी परिपथ। श्रेणी परिपथ में विद्युत धारा का मान एक समान होता है, इसलिए ऑप्शन चार हमारा सही हो जाएगा। और समांतर परिपथ में हमारे वोल्टेज का मान एक समान होता है एवं खुला परिपथ में धारा का प्रवाह नहीं होता है एवं लघु परिपथ के अंतर्गत अत्यधिक धारा का प्रवाह होता है। प्रश्न तेरह, कौन सा नियम बताता है कि बंद परिपथ में नियत तापमान पर वोल्टेज और धारा का अनुपात समान होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ओम का नियम, क्योंकि ओम का नियम कहता है कि नियत तापमान पर प्रतिरोध या चालक के सिरों पर लगाया गया वोल्टेज उसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। प्रश्न चौदह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम, मुह, हेनरी और ओम सेंटीमीटर। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, इसलिए ऑप्शन एक हमारा सही होगा एवं प्रतिरोध को हम आर के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। प्रश्न पंद्रह, किरचॉफ का नियम है विद्युत धारा नियम, वोल्टेज नियम, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों किरचॉफ का नियम विद्युत धारा का नियम एवं वोल्टेज का नियम दोनों है, इसलिए ऑप्शन तीन हमारा सही होगा। प्रश्न सोलह, धात्विक प्रतिरोधक का प्रतिरोध तापमान बढ़ाने पर घटता है, बढ़ता है, नियत रहता है, इनमें से कोई नहीं। जैसा कि हम जानते हैं धात्विक प्रतिरोधक हमारे पीटीसी होती हैं, अर्थात मान बढ़ाने पर प्रतिरोधकता मान घटता है, इसलिए ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न सत्रह, व्हीट स्टोन ब्रिज में गैल्वेनोमीटर से होकर जब कोई धारा प्रवाहित नहीं होती है तो ब्रिज परिपथ को खाली स्थान कहा जाता है। निर्गत, संतुलित, असंतुलित या खुला। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों संतुलित। व्हीट स्टोन ब्रिज में गैल्वेनोमीटर से जब कोई धारा प्रवाहित नहीं होती है तो ब्रिज को संतुलित कहा जाता है एवं व्हीट स्टोन ब्रिज का उपयोग अज्ञात प्रतिरोध के मान को ज्ञात करने के लिए किया जाता है।
प्रश्न अठारह, किसी चालक का प्रतिरोध बढ़ता है। ऑप्शंस लंबाई बढ़ा दी जाए, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल बढ़ाने से, दोनों से, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों उसकी लंबाई को बढ़ा दी जाए, क्योंकि चालक का प्रतिरोध उसकी लंबाई के समानुपाती एवं अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। लंबाई को बढ़ाने पर प्रतिरोध बढ़ता है, इसलिए ऑप्शन एक हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न उन्नीस, किस प्रकार का विद्युत धारा प्रवाह उत्पन्न होगा जब धारा घुमावदार तरीके से लपेटे हुए तार में से प्रवाहित होती है? प्रश्न कहता है कि यदि किसी कुंडली में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो किस प्रकार का प्रभाव उत्पन्न होता है? ऑप्शंस ऊष्मीय प्रभाव, चुंबकीय प्रभाव, रासायनिक प्रभाव या थर्मल प्रभाव। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों चुंबकीय प्रभाव। यदि किसी कुंडली में से धारा का प्रवाह होता है तो उस कुंडली में चुंबकीय प्रवाह उत्पन्न हो जाता है, इसलिए ऑप्शन दो हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न बीस, एक पदार्थ जिसे केवल बहुत कम चुंबकित बनाया जा सकता है। ऑप्शंस लोहे चुंबकीय, अनुचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों अनुचुंबकीय। अनुचुंबकीय ऐसे पदार्थ होते हैं जिसे केवल बहुत कम चुंबकित बनाया जा सकता है, इसलिए ऑप्शन दो हमारा सही होगा। लोहे चुंबकीय पदार्थों को बहुत अधिक चुंबकित बनाया जा सकता है एवं प्रतिचुंबकीय पदार्थों को चुंबकित नहीं किया जा सकता है। प्रश्न इक्कीस, चुंबकीय वाहक बल का मात्रक क्या है? चुंबकीय वाहक बल जिसे मैग्नेटिक मोटिव फोर्स कहते हैं, इसका मात्रक एम्पियर टर्न होता है। प्रश्न बाईस, मृदु फेराइट का हिस्टेरिसिस लूप लगभग होता है। ऑप्शंस गोलाकार, वर्गाकार, वृत्ताकार, दीर्घवृत्ताकार। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों मृदु फेराइट का हिस्टेरिसिस लूप लगभग वर्गाकार होता है, इसलिए ऑप्शन दो हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न तेईस, यदि किसी एसी परिपथ में धारा एवं वोल्टेज में कलांतर शून्य हो तो वह कहलाता है। ऑप्शंस शुद्ध प्रेरकीय परिपथ, शुद्ध धारतीय परिपथ, अनुनादी परिपथ या शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ, इसलिए ऑप्शन चार हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ में धारा एवं वोल्टेज के मध्य कलांतर शून्य होता है। प्रश्न चौबीस, शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ का पावर फैक्टर क्या है? इसका राइट आंसर है दोस्तों शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ का पावर फैक्टर एक होता है, इसलिए ऑप्शन एक हमारा सही होगा। और अगर आपसे पूछा जाए पावर फैक्टर क्या होता है तो आपको बताना है पावर फैक्टर हमारा प्रतिरोध एवं प्रतिबाधा का अनुपात होता है। प्रश्न पच्चीस, धारिता का मात्रक क्या है? यह बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, यह आईटीआई एग्जाम में बहुत बार आता है। पूछा गया है कि धारिता का मात्रक है फैराड, कूलाम, वोल्ट, हेनरी। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों फैराड। धारिता का मात्रक फैराड होता है, इसलिए ऑप्शन एक हमारा सही हो जाएगा।
प्रश्न छब्बीस, भारत में मानक एसी की आवृत्ति क्या है? पचास हर्ट्ज, साठ हर्ट्ज, पचहत्तर हर्ट्ज या पचासी हर्ट्ज। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों, भारत में मानक एसी की आवृत्ति पचास हर्ट्ज है, इसलिए ऑप्शन एक हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न सत्ताईस, डीसी का पावर फैक्टर होता है। ऑप्शंस एक, शून्य, एक और शून्य के मध्य या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों, डीसी का पावर फैक्टर हमेशा एक होता है, इसलिए ऑप्शन एक हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न अट्ठाईस, दो वाट मीटर विधि में कुल पावर होगी। यदि दोस्तों हमने ये पावर मापने के लिए दो वाट मीटर का उपयोग किया है तो वाट मीटर की कुल पावर डब्ल्यू बराबर W one plus W two होगी, इसलिए ऑप्शन एक हमारी सही हो जाएगा। प्रश्न उनतीस, न्यूट्रल बिंदु होता है डेल्टा संयोजन में, स्टार संयोजन में, दोनों में या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों, न्यूट्रल बिंदु हमारे स्टार संयोजन में होता है, इसलिए ऑप्शन दो हमारा सही हो जाएगा। तीन फेज संतुलित लोड में न्यूट्रल तार में धारा प्रवाहित होती है। इसका राइट आंसर है दोस्तों, यदि तीन फेज सिस्टम है और संतुलित लोड है तो न्यूट्रल तार में धारा शून्य होती है, इसलिए ऑप्शन तीन हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न इकतीस, यदि सेलों को खाली स्थान में संयोजित किया जाता है तो आउटपुट वोल्टेज बढ़ जाती है। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, सेलों को श्रेणी क्रम में संयोजित करने से उनकी आउटपुट वोल्टेज बढ़ जाती है, इसलिए ऑप्शन एक हमारा सही होगा। और यदि आपसे पूछा जाए सेल की एम्पियर हावर क्षमता बढ़ाने के लिए सेलों को किस क्रम में संयोजित करते हैं, तो ऑप्शन दो हमारा सही हो जाता। प्रश्न बत्तीस, बैटरी की एम्पियर क्षमता बढ़ाने के लिए सेल को खाली स्थान क्रम में संयोजित किया जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, बैटरी की एम्पियर क्षमता बढ़ाने के लिए सेलों को हम समांतर क्रम में संयोजित करते हैं, इसलिए ऑप्शन दो हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न तैंतीस, बैटरी को फिट करते समय बैटरी की खाली स्थान का ध्यान रखें। ऑप्शन ध्रुवता, आसुत जल, चढ़ाई या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, बैटरी को फिट करते समय बैटरी की ध्रुवता का ध्यान रखना चाहिए, इसलिए ऑप्शन एक हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न चौंतीस, इनमें से प्राथमिक सेल नहीं है। डेनियल सेल, लेक्लांसी सेल, शुष्क सेल या लेड एसिड सेल। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों लेड एसिड सेल, क्योंकि लेड एसिड सेल हमारा प्राथमिक सेल नहीं है, लेड एसिड सेल हमारा द्वितीयक सेल होता है, इसलिए ऑप्शन चार हमारा सही होगा। जबकि डेनियल, लेक्लांसी एवं शुष्क सेल हमारे प्राथमिक सेल होते हैं। प्रश्न पैंतीस, आईसीडीपी और आईसीटीपी किस प्रकार का स्विच है? Rotary switch, main switch, toggle switch या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों आईसीडीपी और आईसीटीपी हमारे मेन स्विच होते हैं, इसलिए ऑप्शन दो हमारा सही हो जाएगा।
प्रश्न छत्तीस, फ्यूज संयोजित होना चाहिए उदासीन चालक के श्रेणी क्रम में, उदासीन चालक के समांतर क्रम में, फेज चालक के श्रेणी क्रम में या फिर फेज चालक के समांतर क्रम में। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों, फ्यूज को हमेशा फेज चालक के श्रेणी क्रम में ही संयोजित किया जाना चाहिए एवं सभी प्रकार की सुरक्षा एवं नियंत्रक युक्तियों को फेज तार के श्रेणी क्रम में ही संयोजित करते हैं। प्रश्न सैंतीस, ई एल सी बी का पूर्ण रूप है electrical leakage circuit breaker, electrical line circuit breaker, earth leakage current breaker या फिर अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों earth leakage circuit breaker, option चार हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न अड़तीस, आईएसआई संहिता के अनुसार अर्धचालक के लिए किस रंग के तार की अनुशंसा की जाती है? ऑप्शंस लाल, काला, नीला, हरा। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों अर्धचालक के लिए हमको हरे रंग की अनुशंसा की जाती है, इसलिए ऑप्शन चार हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न उनतालीस, अर्धचालकों द्वारा खाली स्थान को पृथ्वी में प्रेषित किया जाता है लीकेज करंट, ओवरलोड करंट या लीकेज वोल्टेज या ओवरलोड करंट। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों अर्धचालकों द्वारा लीकेज करंट को पृथ्वी में प्रेषित किया जाता है, इसलिए ऑप्शन एक हमारा सही होगा। प्रश्न चालीस, सामान्य बल्ब की तुलना में फ्लोरोसेंट ट्यूब कम प्रकाश देती है, अधिक प्रकाश देती है, केवल एक रंग का प्रकाश देती है, से आंखों पर जोर पड़ता है। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सामान्य बल्ब की तुलना में फ्लोरोसेंट ट्यूब अधिक प्रकाश देती है, इसलिए ऑप्शन दो हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न इकतालीस, नियॉन साइन ट्यूब के प्रचालन के लिए आवश्यक वोल्टेज निर्भर करती है लाइन के व्यास पर, नली में भरी गई गैस पर, नली की लंबाई पर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों नियॉन साइन ट्यूब के प्रचालन के लिए आवश्यक वोल्टेज नली की लंबाई पर निर्भर करती है, इसलिए ऑप्शन तीन हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न बयालीस, मल्टीमीटर किसका मापन कर सकता है? प्रतिरोध, वोल्टेज, धारा, इन सभी का। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों मल्टीमीटर प्रतिरोध, वोल्टेज एवं धारा तीनों का मापन कर सकता है, इसलिए ऑप्शन चार हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न तैंतालीस, किसी वैद्युतिक मापक यंत्र के सचल भाग पर कार्यरत बल हैं। ऑप्शंस निक्षेपण बल, नियंत्रण बल, स्प्रिंग बल या ये सभी। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ये सभी, इसलिए ऑप्शन चार हमारा सही हो जाएगा। वैद्युतिक मापक यंत्र में अवमंदन बल का भी उपयोग होता है, जो कंपन को रोकने के लिए उपयोगी होता है। प्रश्न चवालीस, मोटर जनित्र की गति मापने हेतु प्रयुक्त किया जाता है। ऑप्शंस टैकोमीटर, एबोमीटर, मेगर या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों मोटर जनित्र की गति नापने के लिए टैकोमीटर का उपयोग किया जाता है, इसलिए ऑप्शन एक हमारा सही होगा।
प्रश्न पैंतालीस, यदि मिक्सर की आर्मेचर कुंडली खुली हुई है तो मिक्सर उच्च गति पर चलेगा, मिक्सर निम्न गति पर चलेगा, मिक्सर नहीं चलेगा या मिक्सर गर्म हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों मिक्सर नहीं चलेगा, क्योंकि मिक्सर में यूनिवर्सल मोटर का उपयोग किया जाता है एवं यूनिवर्सल मोटर में आर्मेचर वाइंडिंग एवं फील्ड वाइंडिंग एक दूसरे के सीरीज में होती हैं और, और आर्मेचर कुंडली के खुले होने के कारण धारा का प्रवाह नहीं होगा, इसलिए मिक्सर हमारी नहीं चलेगी। प्रश्न छियालीस, यदि फैन में संधारित्र लघु परिपथ है तो फैन ध्वनि के साथ चलेगा, धीमा चलेगा, तेज चलेगा या नहीं चलेगा। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों नहीं चलेगा। यदि संधारित्र लघु परिपथ है तो हमारा फैन नहीं चलेगा, इसलिए ऑप्शन चार हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न सैंतालीस, घरेलू कार्यों में फूड मिक्सर के लिए प्रयुक्त विद्युत मोटर सामान्यतः खाली स्थान होती है। यूनिवर्सल मोटर, संधारित्र स्टार्ट मोटर, शेडेड पोल मोटर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों यूनिवर्सल मोटर, क्योंकि घरेलू कार्यों में फूड मिक्सर के लिए यूनिवर्सल मोटर का उपयोग किया जाता है एवं यूनिवर्सल मोटर की गति तीन हज़ार से बारह हज़ार आर पी एम होती है। प्रश्न अड़तालीस बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। सामान्य तौर पर ट्रांसफार्मर की दक्षता खाली स्थान होती है पच्चीस परसेंट, पचास परसेंट, पचहत्तर परसेंट या पंचानवे परसेंट से अंठानवे परसेंट। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सामान्य तौर पर ट्रांसफार्मर की दक्षता पंचानवे परसेंट से अंठानवे परसेंट होती है, इसलिए ऑप्शन चार हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न उनचास, जब दो ट्रांसफार्मर समांतर में कार्य कर रहे हैं तो किस आधार पर लोड बांटेंगे? चुंबकीय धारा, लीकेज रिएक्टेंस, प्रति इकाई प्रतिबाधा या किलो वोल्ट एम्पियर रेटिंग। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों किलो वोल्ट एम्पियर रेटिंग के आधार पर, इसलिए ऑप्शन चार हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न पचास, अधिकतम दक्षता के दौरान ट्रांसफार्मर की कॉपर क्षति एक हज़ार वाट है तो लोहे क्षति क्या होगी? दोस्तों अधिकतम दक्षता के दौरान ट्रांसफार्मर की कॉपर क्षति एवं लोहे क्षति का मान समान होता है, इसलिए ऑप्शन दो हमारा सही हो जाएगा। Electrician trade tricks WhatsApp group में ज्वाइन होने के लिए कमेंट बॉक्स में मोबाइल नंबर सेंड करें।